नमस्कार साथियों, आज के समय में जो किसान की सबसे बड़ी समस्या है वो है आवारा पशुओं से होने वाला नुकसान। चाहे वो बागवानी करने वाला है, चाहे सब्जी की खेती करने वाला है, चाहे पारंपरिक खेती करने वाला किसान है, सभी की जो कॉमन समस्या है वो है आवारा पशुओं का नुकसान। चाहे वो नीलगाय से हो रहा है, चाहे गाय से, भैंस से या बंदरों से हो रहा है। तो इस सब नुकसान से बचने के लिए किसान साथी खेत में बाड़ लगाते हैं या जिसे फेंसिंग कहते हैं। तो जब वो फेंसिंग लगा लेते हैं तब कई बार किसान का अनुभव होता है कि उन्होंने गलत फेंस का मॉडल लगा लिया है, या तो उसकी हाइट कम रह जाती है या जल्दी से वो गिर जाता है, जाली अच्छे से इंस्टॉल नहीं होती है, वो टूट फूट जाती है। तो आज की वीडियो में हम यही सब विषय हैं वो कवर करने वाले हैं, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा किसान का पैसा इन्वेस्ट होता है और एक अच्छा मॉडल चुनने से वो जिस पर्पज से, जिस मकसद से, जिन जानवरों के नुकसान से बचाना चाहता है उससे अपनी फसल की सुरक्षा कर सकता है। तो आज की वीडियो में वही हम पूरी जानकारी आपको देने वाले हैं। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि अगर आप खेत में फेंसिंग लगवा रहे हैं तो आपको हाइट कितनी रखनी चाहिए। तो सबसे पहले यह है कि जानवर कौन सा है वो आपके वहाँ पे नुकसान करता है। अगर नील गाय है, गाय हैं, बछड़े हैं, इस तरह के आवारा जानवर हैं, तो आपको अपनी फेंस की हाइट कम से कम छः फीट रखनी चाहिए। अब छः फीट में आप क्या लगा सकते हैं? छः फीट में आप जाली भी लगा सकते हैं, छः फीट में कांटा तार भी लगा सकते हैं। परंतु अगर नील गाय का नुकसान है तो आपको कांटा तार के बजाय जाली लगाना ज़्यादा फायदेमंद रहता है, क्योंकि नील गाय कांटा तार के अंदर से भी घुस जाते हैं। तो इसलिए अगर ज़्यादा नील गाय का नुकसान है तो जाली, अगर ओनली आवारा पशु जैसे गाय, बछड़े, भैंस वगैरह है तो वो ओनली कांटा तार से भी रुक जाते हैं अगर आप छः फीट तक का मॉडल कर लेते हैं तो। उसके बाद है जब आपने मटेरियल आपने जो सेलेक्ट कर लिया कि आपको छः फीट की हाइट का रखना है, तो उसमें आपको जाली खरीदनी है तो आप जाली कौन सी खरीदे, कांटा तार खरीदना है तो कांटा तार कौन सा खरीदे। अगर आप जाली खरीदते हैं या कांटा तार कोई भी मटेरियल खरीदते हैं मेटल का, वो आप ध्यान रखें कि उसमें जीआई कोटिंग हो। जीआई कोटिंग से ज़्यादा कॉस्ट में फ़र्क नहीं आता है, भाव में ज़्यादा फ़र्क नहीं आता है, परंतु उसकी लाइफ जो है वो दो गुना तिगुना हो जाती है। अगर आप बिना जीआई कोटेड का अगर जाली या तार लगवाएंगे तो उसकी लाइफ तीन से चार साल रहेगी। अगर आप जीआई कोटेड लगवाते हैं, चाहे वो लोकल कंपनी का भी बना है, उसकी लाइफ भी पाँच से छः साल हो जाती है। सबसे अच्छी क्वालिटी का जो आज की तारीख में देखने को मिलता है वो टाटा का है। टाटा का Chainlink fence three M M की मोटाई वाला, जिसमें आपको कोटिंग जो है फाइव या सिक्स लेयर की कोटिंग वो बताते हैं, और उसकी लाइफ जो है बारह से पंद्रह साल आसानी से निकलती है। ये आसानी से निकलने का है, जंग भी नहीं लगता, ये उनका दावा है, क्योंकि हमने अपने खेत में भी लगाया है, तीन साल से ज़्यादा समय हो गया, अभी तक उसमें कहीं पे रस्ट का निशान नहीं है।
अब बात करते हैं कि आपने मटेरियल जाली और कांटा तार दोनों खरीद लिए, आपने जीआई कोटेड ब्रांड या कंपनी जो आपकी चॉइस आपका बजट अलाउ करता है वो आपने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद है आपको खंबा खरीदना है सीमेंट का, या आपको पाइप का पोल खरीदना है, या आपको एंगल खरीदना है। तो इन तीनों में अगर आप जीआई का मटेरियल और जाली लगाते हैं तो सबसे अच्छा रहता है एंगल, क्योंकि जाली को खिंचाव ज़्यादा करना पड़ता है जब आप इंस्टॉल करते हैं। अगर आप खंबे पे इंस्टॉल करेंगे तो सीमेंट का खंबा खिंचाई के टाइम पे टूट जाता है। दूसरा नुकसान क्या आता है, अगर वो ज़्यादा खिंचा हुआ है और कोई आदमी का धक्का लग जाता है या जानवर का धक्का लग जाए तो भी जो सीमेंट का पोल है वो टूट जाता था। तो इसलिए आपका सबसे अच्छा जो ऑप्शन रहता है वो है एंगल का, क्योंकि पाइप हैवी और महंगा रहता है, उतनी ही स्ट्रेंथ आपको एंगल में मिल जाती है। तो इसलिए आप एंगल को इंस्टॉल कर सकते हैं Chainlink fence वगैरह अगर आप लगा रहे हैं तो। अगर आप ओनली कांटा तार लगा रहे हैं, कांटा तार में आप जो है सीमेंट का पोल का सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपका बजट अलाउ नहीं करता है, आपका मतलब इतना पैसे का ज़्यादा कॉस्टली पड़ रहा है, तो आप जो है सीमेंट का पाइप खरीद सकते हैं, परंतु उसकी लाइफ जो है आपकी ज़्यादा नहीं रहेगी। पाँच से सात साल का आप जो है सीमेंट के पोल की लाइफ रख सकते हैं, क्योंकि उसमें बीच बीच में फिर पाइप टूटते रहते हैं। उसके बाद आएगा जब आपने एंगल को सिलेक्ट कर लिया है तो एंगल भी आप जीआई कोटेड ही रखिए और उसकी थिकनेस जो है वो आप अपने बजट के हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। परंतु अगर आप जाली लगा रहे हैं तो जाली में जो है कम से कम ढाई एम एम की थिकनेस की और तीन ढाई इंच की चौड़ाई का कम से कम आपका एंगल होना चाहिए। उसके बाद है एंगल से एंगल की दूरी आपको कितनी रखनी है, तो एंगल से एंगल की दूरी अगर आप जाली लगा रहे हैं तो 12 से 15 फीट, और अगर आप तार लगा रहे हैं तो आप 15 से 20 फीट के बीच में रख सकते हैं। अब आता है बाइंडिंग के लिए, तो बाइंडिंग के लिए आपको बाइंडिंग वायर का इस्तेमाल कर सकते हैं आप। बाइंडिंग वायर आपको सस्ता पड़ता है, परंतु अगर आप जाली वगैरह इंस्टॉल कर रहे हैं तो जाली के लिए पत्ती भी खरीद सकते हैं आप, पत्ती के साथ बोल्टिंग। तो पत्ती से जब बोल्टिंग से टाइट होता है तो जाली के अंदर जो है जर्क नहीं आता है, वाइब्रेशन कम आते हैं और क्वालिटी जो है लाइफ भी उसकी बढ़ जाती है। तो उसमें थोड़ा कॉस्ट आपको ज़्यादा रहता है। तो अगर आप कॉस्ट इफेक्टिव चाहते हैं तो आप जो है बाइंडिंग वायर इस्तेमाल कीजिए। अगर आपको कॉस्ट का इशू नहीं है तो आप पत्ती के साथ बोल्टिंग के साथ जो है आपकी Chainlink fence को टाइट करवा सकते हैं। तो उसके लिए आपको मार्केट से पट्टी खरीदनी पड़ेगी, पत्ती। उसके बाद जब आपने मटेरियल खरीद लिया तो जाली की सपोर्ट के लिए आपको सपोर्ट वायर भी लेने पड़ते हैं, जो दो या तीन सपोर्ट वायर की ज़रूरत पड़ती है। छः फीट की अगर हाइट है तो एक ऊपर और एक नीचे। अगर आप और ज़्यादा मजबूती चाहते हैं तो एक बीच में भी सपोर्ट वायर जो है लगवा सकते हैं। तो उसके बाद आपको जब आपका पूरा मटेरियल खरीद लिया आपने तो आपको एक प्रॉपर उसमें सही लोकेशन पे होल करवाने की ज़रूरत पड़ती है, ताकि सही बराबर होल रहेंगे तो जब तार बंधेगा या जाली बंधेगी तो वो ऊपर नीचे नहीं आती है। तो ध्यान रहे कि जितने भी एंगल या पाइप हैं उनके ऊपर जब आप होल करवाते हैं, छिद्र करवाते हैं, तो सभी एक सीध में हो, एक लेवल में हो। तो उससे क्या है कि आपका जो बंधेगा जब मटेरियल, जाली या कांटा तार जिससे भी आप बंधवाएंगे या कॉन्ट्रैक्ट पे करवाएंगे, इन चीज़ों का ध्यान रखें कि उसमें एक सीध बनेगी, ऊपर नीचे लहर नहीं दिखेंगी, क्वालिटी आपकी अच्छी नज़र आएगी। तो जब आपका सब काम हो गया, मटेरियल का हो गया, होल हो गया, तो जब आप खेत में installation के लिए जाते हैं तो ज़रूर ध्यान रखें, अगर आप खुद कर रहे हैं तो भी या किसी थर्ड पार्टी से करवा रहे हैं तो भी, कि जो खड्डा खुदाई है, खड्डा कम से कम ढाई फीट की गहराई में हो, ताकि जब खेत में पानी वगैरह लगे तो जब ज़मीन है नरम हो जाती है, वो गिरे ना, टेढ़ा ना हो। पाइप मोस्टली जब सीमेंट के पोल लगते हैं तो बिल्कुल कई बार तो गिर ही जाते हैं, जब आसपास में ज़मीन गीली होती है बारिश के टाइम में, आंधी के टाइम में, पोल जो है वो टेढ़े हो जाते हैं, एंगल में ये समस्या नहीं आती है। तो अब बात करते हैं कि installation आपको कैसे करवाना चाहिए। तो installation जो है आप एक एक्सपर्ट टीम से ही करवाएं अगर आप जाली वगैरह लगवाते हैं, क्योंकि जाली एक टेक्निकल तरह का काम मांगती है, क्योंकि उसमें आपको बोल्टिंग वगैरह करवानी पड़ती है, पत्तियां वगैरह लगवानी है और उसका सही खिंचाव भी ज़रूरी है, जो अगर छोटी-मोटी मशीनों की मदद से किया जाता है तो और ज़्यादा इफेक्टिव रहता है। तो इसलिए अगर आप आपके खेत में इतना खर्च कर रहे हैं तो आप एक एक्सपर्ट टीम को ही बुला के installation करवाइए, ताकि वो पूरा काम कंप्लीट प्रोजेक्ट एक आपकी सेटिस्फैक्शन के हिसाब से कर पाएँ। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपका इससे संबंधित कोई सवाल है, क्वेश्चन है, तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, उसका हम जल्द ही आपको जवाब देंगे। तो इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।